क्या रोहिस सर्मा नहीं छोड़ेंगे मुंबई इंडियन्स का साथ IPL 2025 का आयोजन अगले साल होना है लेकिन उससे पहले मेगा आक्सन का सब बेसबरी से इंतजार कर रहें मेगा आक्सन में काफी संक्या में खिलारी सामिल होंगे वहीं विसेस रूप से रोहिस सर्मा आक्सन से पहले चर्चा का विसे बन रहें क्योंकि कयास लगाया जा रहा कि मुंबई इंडियन्स उन्हें रिलीज कर सकती है मगर अब सोचल मीडिया पर यह भी दावा किया जा रहा कि मुंबई इंडियन्स फ्रैंचाइज ये अपने पूराने कैप्टान को रिटर्न करने का मूड बना ली है वहीं ये अभी बाते सामने आ रही कि मुंबई इंडियन्स के मैनेजमेंट वह सब मानने को तयार हैं जो हीट मैन रोही सर्मा चाहते हैं मगर रिटेन किये जाने की खबर के बीच या तय नहीं है कि उन्हें दोबारा कप्टान बनाया जाएगा या नहीं क्योंकि अब तक मुंबई इंडियन्स या खुद रोही सर्मा की और से इस तरह का कोई बयान सामने नहीं आया है वहीं आपको बता दे कि आईपेल 24 को याद करें तो मुंबई इंडियन्स ने रोही सर्मा को कप्टानी से हटा कर हार्दिक पांडिया को नए कप्टान नुक किया था हार्दिक को मुंबई इंडियन्स ने गुजरा टाइर इंटरंस के साथ ट्रेड किया था सीजन के दोरान अफवाय सामने आई कि रोई सर्मा के मुंबई इंडियस मैनेजमेंट और हार्दिक पांडिया के साथ सम्मंद अच्छे नहीं वही हार्दिक की कप्रानी में भी मुंबई कुछ खास अच्छा परदस्तन नहीं कर पाई जिसके कारण टीम अंग तालिका में आकरी अस्थान पे रही थी महीं आपको बता दे कि रवी चंदरन अस्वन ने हाली में रोई सर्मा के मुंबई इंडियन्स में बने रहने या टीम को छोड़ने पे बड़ा बयान दिया था उनका कहना था कि बड़ी खिलारियों के करियर में एक ऐसा पड़ाओ आता है जब उनके लिए पैसा अधिक मायने नहीं रखता वा केबल अच्छे वातावरन में किकेट खेलने की चाहा रखते हैं ऐसी तमाम छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करें